गीता दीदी, आपसे मेले में मिलकर बहुत अच्छा लगा। मैंने डिजिटल डिवाइसों के बारे में वास्तव में बहुत कुछ सीखा है।
धन्यवाद रोहन, ये मेरे लिए खुशी की बात है।
मैं जानता हूँ कि इंटरनेट आजकल बहुत उपयोगी है। मेरी इच्छा है कि आप मुझे इंटरनेट के विषय में और सिखाने के लिए कुछ और समय निकालें।
हम्म मैं देखती हूँ। मैं कल खाली हूँ। कल मैं तुम्हारे घर ज़रूर आऊँगी और इंटरनेट के बारे में सिखाऊँगी।
वाह, ये आपकी महानता है। निश्चित रूप से मैं अपने घर पर आपका इंतज़ार करूँगा।
ठीक है तो कल मिलते हैं।
हाय दीदी, कृपया अंदर आइए। मैं बहुत खुश हूँ कि आप मेरे घर आई।
मैंने वादा किया था, अब मुझे अपना कंप्यूटर दिखाओ।
दीदी, आपने कहा था कि आजकल लगभग सभी जगह कंप्यूटर का उपयोग किया जाता है और यह हमारे जीवन को और आसान बना देता है। क्या आप मुझे इंटरनेट के बारे में और अधिक बता सकती हैं?
बिल्कुल रोहन, मैं तुम्हारी सहायता के लिए आज यहाँ हूँ। पहले मुझे यह समझाने दीजिए कि इंटरनेट क्या है। इंटरनेट विश्वव्यापी नेटवर्क है जो संसार भर के करोड़ों कंप्यूटरों को जोड़ता है। इंटरनेट विश्व भर के लोगों को संचार करने तथा सूचनाओं व आंकड़ों का आदान प्रदान करने की अनुमति देता है। इंटरनेट के द्वारा आप कोई सूचना या संदेश सेकंडों में दुनिया भर में कहीं भी भेज सकते हैं। मुझे इंटरनेट के कुछ अनुप्रयोगों के बारे में बताने दीजिए। इंटरनेट के विभिन्न क्षेत्रों में अनेकों उपयोग हैं। उनमें कुछ हैं। संचार के मामलों में इंटरनेट का प्रयोग ईमेल के द्वारा संदेश भेजने व प्राप्त करने में होता है। इंटरनेट विभिन्न क्षेत्रों में नौकरी की उपलब्धता के विषय में सूचनाएँ प्राप्त करने में सहायता प्रदान करता है। लोग भावी नौकरी के लिए अपना संक्षिप्त जीवन वृतांत ऑनलाइन भेज सकते हैं। दुनिया भर में संग्रहित किताबें व अन्य अध्ययन सामग्री इंटरनेट के माध्यम से आसानी से खोजी जा सकती है। नवीनतम विश्वकोश ऑनलाइन उपलब्ध हैं। इंटरनेट हमें स्वास्थ्य व दवाई के क्षेत्र में बहुत जानकारी प्रदान करता है। लोग विभिन्न रोगों के बारे में जान सकते हैं और सहायता प्राप्त कर सकते हैं। कोई भी इंटरनेट का प्रयोग पर्यटन स्थलों के विषय में जानकारी प्राप्त करने में कर सकता है। इसका प्रयोग छुट्टियों की यात्रा, होटल, ट्रेन व हवाई जहाज़ के आरक्षण में कराया जा सकता है। इंटरनेट का प्रयोग कर ऑनलाइन खरीदारी भी की जा सकती है। मात्र खाते का विवरण उपलब्ध कराकर आप लेन देन कर सकते हैं। आप अपने बिलों का भुगतान व बैंक संबंधी लेन देन भी इंटरनेट के द्वारा कर सकते हैं।
दीदी, हम अपने कंप्यूटर में इंटरनेट कैसे प्राप्त करें?
इंटरनेट जोड़ने के लिए हमें कुछ यंत्र व नेटवर्क सेवा प्रदाता की आवश्यकता होती है। इंटरनेट जोड़ने के कुछ तरीके हैं। डायल अप कनेक्शन, एकीकृत डिजिटल सेवा नेटवर्क, इंटरनेट का सीधा उपयोग, digital subscriber line.
Dial-up connection.
Dial up connection internet को जोड़ने के लिए टेलीफोन लाइन का प्रयोग करता है, कंप्यूटर मॉडेम का प्रयोग करता है और घर की फोन लाइन को इससे जोड़ता है। इंटरनेट सेवा प्रदाता के मॉडेम के लिए एक कॉल की जाएगी और लिंक इंटरनेट का उपयोग करने के लिए सक्षम बनाया जाएगा। यह इंटरनेट से जुड़ने का पहला तरीका है। एकीकृत डिजिटल सेवा network I N S D N. I N S D N dial up connection की ही तरह है, लेकिन यह डिजिटल फोन लाइन के माध्यम से संपर्क उपलब्ध कराता है। यह इंटरनेट व फोन के एक ही समय उपयोग करने की अनुमति देता है। इसका प्रयोग करने के लिए आपको एक बाहरी मॉडेम की आवश्यकता होगी। I N S D N सार्वजनिक टेलीफोन नेटवर्क पर व्यापक बैंडविड्थ के डिजिटल सेवा नेटवर्क प्रसारण को सक्षम बनाता है, जिसका अर्थ है कि एक समय में अधिक डेटा भेजा जा सकता है। इंटरनेट कनेक्शन को डायल करने या इंटरनेट में प्रवेश करने अथवा किसी अन्य नेटवर्क की आवश्यकता नहीं होती है। इस तरह प्रस्तावित सेवाएं स्थायी बैंडविड्थ की उपलब्धता व कम विलंबता को सुनिश्चित करता है। केबल इंटरनेट की तरह डीएसएल या ब्रॉडबैंड उच्च गति इंटरनेट सेवाएं प्रदान करता है। डीएसएल तकनीक एक ही फोन लाइन पर इंटरनेट व बातचीत की सेवाएं बिना किसी एक को काटे एक साथ उपयोग करने की अनुमति देता है। डीएसएल इंटरनेट सेवाओं का प्रयोग मुख्यतः घरों व छोटे व्यापारिक संस्थानों में होता है। डीएसएल इंटरनेट सेवाएं केवल एक छोटे भौतिक दूरी तक ही काम करते हैं और जिन क्षेत्रों में स्थानीय टेलीफोन का बुनियादी ढांचा डीएसएल तकनीकी को सहारा नहीं देता, वहां काम नहीं करता है। इंटरनेट से जोड़ने के लिए आपके कंप्यूटर में तीन आधारभूत तत्वों का होना आवश्यक है: मॉडेम, इंटरनेट सेवा प्रदाता और ब्राउज़र। मॉडेम एक यंत्र है जो कंप्यूटर का डाटा प्राप्त करने व भेजने की अनुमति प्रदान करता है। यह यंत्र कंप्यूटर के साथ जोड़ा जाता है। इंटरनेट सेवा प्रदाता या आईएसपी एक कंपनी है जो इंटरनेट सेवाएं उपलब्ध कराती है। ब्राउज़र एक सॉफ्टवेयर है जो कि सूचनाओं को खोजता है, प्रस्तुत करता है और संचालित करता है। कुछ लोकप्रिय ब्राउज़र हैं Mozilla, Firefox, Google Chrome, Safari.
आप इंटरनेट से जुड़ने के लिए तार अथवा बेतार तकनीक का प्रयोग कर सकते हैं। कंप्यूटर जो बेतार तकनीक का समर्थन करते हैं, उनमें वाईफाई कार्ड होता है। वाईफाई कार्ड कंप्यूटर और नेटवर्क के मध्य बेतार संचार को सक्षम बनाता है।
मेरे कुछ दोस्तों के पास मोबाइल पर इंटरनेट की सुविधा है। कोई मोबाइल पर इंटरनेट की सुविधा कैसे प्राप्त कर सकता है?
मोबाइल पर इंटरनेट सुविधा प्राप्त करने के लिए आपको निम्न चीजों की आवश्यकता होती है। एक मोबाइल जो इंटरनेट का समर्थन करता हो, एक मोबाइल फोन सेवा जो डेटा संचरण का समर्थन करती हो। फोन पर इंटरनेट सेवाएं प्राप्त करने के लिए डेटा सेटिंग के साथ मोबाइल सेवा प्रदाता से खाता। 2G, 3G व 4G नेटवर्क का प्रयोग। 2G, 3G व 4G में G जनरेशन अर्थात पीढ़ी को दर्शाता है। G के पहले की उच्च संख्या अधिक सूचनाएं भेजने व प्राप्त करने की उच्च क्षमता दर्शाती है, अर्थात तार रहित नेटवर्क के माध्यम से उच्च दक्षता प्राप्त करने की क्षमता। 2G नेटवर्क संकीर्ण बैंड नेटवर्क पर आधारित होते हैं। सिग्नल डिजिटल प्रारूप में संचरित किए जाते हैं, जो नाटकीय रूप से कॉल की गुणवत्ता में सुधार व संचार की जटिलताओं में कमी लाते हैं। 3G तीसरी पीढ़ी का मोबाइल नेटवर्क लोकप्रिय हो गया है। इसने उपयोगकर्ताओं को मोबाइल फोन व टैबलेट पर इंटरनेट प्रयोग करने के योग्य बना दिया है। 3G नेटवर्क पर डेटा संचरण की गति तीन सौ चौरासी केबीपीएस से 2 एमबीपीएस होती है। 3G नेटवर्क पर अधिक डेटा संचरण की अनुमति देता है। अतः यह वॉइस और वीडियो कॉल, फाइल संचरण, इंटरनेट सर्फिंग, ऑनलाइन टीवी, उच्च परिभाषा वीडियो, खेल खेलने के लिए सक्षम है। 3G उन उपयोगकर्ताओं के लिए अच्छा विकल्प है जो हमेशा इंटरनेट से जुड़े रहना चाहते हैं। 4G चौथी पीढ़ी का मोबाइल नेटवर्क के बारे में विश्वास किया जाता है कि यह भविष्य में और बहुत सारी मूल्यवर्धित सेवाएं उपलब्ध कराएगा। सभी 3G की सुविधाओं के साथ साथ यह डेटा संचरण को 1 जीबीपीएस से 100 एमबीपीएस के मध्य पूर्ण करने वाला माना जाता है।
क्या आप मुझे दिखा सकती हैं कि मेरे मोबाइल में इंटरनेट कैसे सेट किया जा सकता है?
बिल्कुल रोहन, मैं तुम्हें बताती हूँ कि कीपैड मोबाइल व एंड्रॉयड मोबाइल में इंटरनेट कैसे सेट करते हैं। सावधानी से निम्न पदों का अनुसरण करो। कीपैड आधारित फोनों में इंटरनेट का प्रयोग। पहले मेनू का चयन करें, फिर इंटरनेट। अब होम पेज खोलने के लिए या तो होम का चयन करें, अन्यथा होम स्क्रीन पर शून्य को दबाकर रुकें। आगे वेब पता दर्ज करने के लिए गो टू एड्रेस ढूंढें और पता दर्ज कर ठीक चुनें। इसके बाद वेब पता दर्ज करने के लिए पते पर जाने का चयन करें और ठीक चुनें और फिर वेब खोजने के लिए खोज शब्द को दर्ज करें और फिर खोज का चयन करें। सेवा से जुड़ने के बाद आप ब्राउजिंग शुरू कर सकते हैं। वाईफाई सेटिंग देखने के लिए सेटिंग पर जाएं। सेटिंग व कनेक्टिविटी का चयन करें, फिर वाईफाई का चयन करें। जिस कनेक्शन से आप जुड़ना चाहते हैं उसका चयन करें। यदि आवश्यक हो तो पासवर्ड दर्ज करें। एंड्रॉयड फोनों में इंटरनेट सेट करने के लिए सबसे पहले एंड्रॉयड स्मार्टफोन व टैबलेट की सेटिंग मेनू पर खिसकें। यह किसी एंड्रॉयड यंत्र पर ऐप मेन्यू के सेटिंग आइकन के माध्यम से और कभी-कभी नोटिफिकेशन बार से किया जा सकता है। अब सेटिंग्स मेन्यू में आप बेतार और नेटवर्क सेटिंग्स ढूंढें। ज्यादातर यंत्रों में अधिक या अधिक सेटिंग्स जो बटन उपलब्ध हो को चुनें। अब यदि आप बेतार व नेटवर्क सेटिंग्स पर पहुंच जाते हैं तो आप दो तरीकों से जोड़ सकते हैं, मोबाइल इंटरनेट, वाईफाई। मोबाइल से इंटरनेट को जोड़ने के लिए या तो आप नोटिफिकेशन को नीचे खींचकर मोबाइल डाटा विकल्प चुन सकते हैं अथवा आप वायरलेस और नेटवर्क सेटिंग्स विकल्प में मोर सेटिंग्स विकल्प चुन सकते हैं। उसके बाद मोबाइल नेटवर्क बटन पर क्लिक करें, जहां पर मोबाइल डाटा चेक बॉक्स पर चेक करेंगे। जब उस पर आप क्लिक करेंगे तो आपका फोन मोबाइल इंटरनेट से जुड़ जाएगा।
एंड्रॉइड फोनों में भी वाईफाई की सुविधा उपलब्ध है। दीदी, उसे किस प्रकार जोड़ेंगे?
बड़ी आसानी से मैं तुम्हें दिखाती हूँ कि तुम कैसे वाईफाई सेवाओं से जुड़ोगे। सबसे पहले नोटिफिकेशन मेन्यू में उपलब्ध मोबाइल वाईफाई विकल्प को चुनोगे। अब आपको उपलब्ध इंटरनेट नेटवर्कों की सूची दिखाई देगी। यदि आपके पास वाईफाई नेटवर्क का विकल्प चुना हुआ है तो यह अपने आप नेटवर्क से जुड़ जाएगा, अन्यथा आपको वह वाईफाई नेटवर्क चुनना पड़ेगा जिसे आप जोड़ना चाहते हैं। यदि पासवर्ड की आवश्यकता हो तो उसे दर्ज करें और कनेक्ट पर क्लिक करें। मोबाइल ब्रॉडबैंड तकनीक, जिसे वायरलेस वाइड एरिया नेटवर्क भी कहते हैं, जो मोबाइल इंटरनेट से जुड़ने की सुविधा प्रदान करता है।
मोबाइल ब्रॉडबैंड का प्रयोग करने के लिए आपको एक डाटा कार्ड और एक डाटा प्लान के साथ मोबाइल ब्रॉडबैंड सुविधा प्रदाता की आवश्यकता होती है। आप अपना उपकरण और डाटा प्लान प्राप्त करने के बाद सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल, सिम और सिम के लिए मोबाइल ब्रॉडबैंड सुविधा का चालू होना सुनिश्चित करें, जिसके चालू होने की सूचना आपको आपका मोबाइल प्रचालक अथवा उपकरण विक्रेता देगा। प्रथम बार ब्रॉडबैंड सुविधा संयोजित करने के लिए निम्न पदों का अनुसरण करें। नोटिफिकेशन एरिया में नेटवर्क आइकॉन पर क्लिक करके नेटवर्क से जोड़ने का विकल्प खोलें। अपने फोन के मोबाइल ब्रॉडबैंड पर राइट क्लिक करें, तत्पश्चात कनेक्ट पर क्लिक करें। यदि कहा जाए तो एक्सेस पॉइंट का नाम या एक्सेस स्ट्रिंग उपयोगकर्ता का नाम व पासवर्ड टाइप करें। यदि आप किसी ऑटो कनेक्ट सेटिंग को बदलना चाहते हैं तो उसे बदलें, फिर जारी रखें पर क्लिक करें। ब्रॉडबैंड का प्रयोग करके इंटरनेट संयोजित करने के लिए नोटिफिकेशन एरिया में नेटवर्क आइकॉन पर क्लिक करके नेटवर्क से जोड़ने का विकल्प खोलें। अपने मोबाइल ब्रॉडबैंड के नाम पर क्लिक करें, फिर कनेक्ट पर क्लिक करें। यदि आवश्यक हो तो अपने फोन के मोबाइल ब्रॉडबैंड पिन टाइप करें, फिर एंटर दबाएं। ब्रॉडबैंड का प्रयोग करके इंटरनेट वियोजित करने के लिए नोटिफिकेशन एरिया में नेटवर्क आइकॉन पर क्लिक करके नेटवर्क से जोड़ने का विकल्प खोलें। अपने मोबाइल ब्रॉडबैंड के नाम पर क्लिक करें, फिर डिस्कनेक्ट पर क्लिक करें।
मैंने सुना है कि कोई भी अपने स्मार्टफ़ोन को लैपटॉप से जोड़ सकता है। क्या ये सही है दीदी?
हाँ बिल्कुल रोहन, तुम स्मार्टफोन को लैपटॉप से जोड़ सकते हो। स्मार्टफोन व लैपटॉप को जोड़ने या टेथरिंग पर आपका स्मार्टफोन वास्तव में वाईफाई हॉटस्पॉट में परिवर्तित हो जाता है, जिसे कि आपका लैपटॉप एक्सेस कर सकता है। एंड्रॉयड फोन टैबलेट को लैपटॉप से जोड़ने के लिए निम्न पदों का अनुसरण करें। पहले वायरलेस और नेटवर्क सेटिंग मेन्यू पर जाएं। कुछ फोनों में वायरलेस हॉटस्पॉट बनाने के लिए ऐप्स मेन्यू में ऐप होते हैं। अब जोड़ने वाले वहनीय हॉटस्पॉट या इसी तरह के किसी विकल्प पर क्लिक करें। आगे वहनीय हॉटस्पॉट या इसी तरह के किसी विकल्प को चालू करो और नेटवर्क का नाम सेट करो और अथवा पासवर्ड सेट करो। तब दाएं हाथ पर सबसे नीचे दिए हुए वायरलेस नेटवर्क को वायरलेस नेटवर्क के माध्यम से अपने लैपटॉप के नेटवर्क से जोड़ें। इंटरनेट के बारे में सीखना दिलचस्प नहीं था? अब हम लोग मजेदार गतिविधि में भाग लेंगे।
दीदी, क्या आप जानती हैं कि हम इंटरनेट पर कुछ ढूंढते समय हाइपरलिंक के सामने www क्यों लिखते हैं?
WWW का अर्थ वर्ल्ड वाइड वेब होता है।
वर्ल्ड वाइड वेब मैंने इसके विषय में बहुत सुना है। क्या आप इसके बारे में और बता सकती हैं?
ज़रूर रोहन, मैं बताती हूँ कि वर्ल्ड वाइड वेब क्या है।
World Wide Web.
WWW world wide web का प्रतीक है। वर्ल्ड वाइड वेब में वेब उपसमुच्चय है, न कि उसका पर्याय। वेब पन्नों से मिलकर बनता है, जिन तक वेब ब्राउज़र का उपयोग कर पहुँचा जा सकता है। टेलनेट, एफटीपी, इंटरनेट जुआ, इंटरनेट रिले चैट, आईआरसी और ईमेल सभी इंटरनेट का अंग हैं, लेकिन यह सब वर्ल्ड वाइड वेब का अंग नहीं है। हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल एक विधि है जिसका प्रयोग वेब पन्नों को आपके कंप्यूटर को स्थानांतरित करने में किया जाता है। हाइपरटेक्स्ट के साथ शब्द या वाक्यांश दूसरी वेबसाइट के साथ संपर्क बनाए रख सकते हैं। वर्ल्ड वाइड वेब के अंग हैं web server, web browser, web page, website, web address. Web server एक पद्धति है जो इंटरनेट पर अंतिम उपयोगकर्ता तक विषय वस्तु या सेवाओं को उपलब्ध कराता है। वेब सर्वर्स वे कंप्यूटर हैं जो वेब पेजों को उपलब्ध कराते हैं। प्रत्येक वेब सर्वर का एक आईपी पता व डोमेन नाम होता है। उदाहरण के लिए यदि आप अपने ब्राउज़र में दर्ज करते हैं कि URL H T T P colon slash slash W W W dot Google dot com slash index dot H T M L यह एक वेब सर्वर जिसका डोमेन नाम google.com को निवेदन भेज देता है। वेब ब्राउज़र एक सॉफ्टवेयर अनुप्रयोग है जिनका प्रयोग वर्ल्ड वाइड वेब पर ढूँढने, पुनर्प्राप्त करने, विषय वस्तुओं को प्रदर्शित करने में होता है। इसके अतिरिक्त इसमें वेब फोटोएँ, वीडियो व अन्य फाइलें आती हैं। जैसे कि ग्राहक सेवक मॉडल, कंप्यूटर पर चलने वाला वेब ब्राउज़र एक ग्राहक है जो वेब सर्वर से संपर्क कर सूचना के लिए निवेदन करता है। वेब सर्वर सूचनाएँ वापस वेब ब्राउज़र को भेज देता है, जो परिणामों को कंप्यूटर पर दर्शाता है अथवा उन डिवाइस पर दिखाता है जो ब्राउज़र को सहारा देते हैं। वेब पेज वह हैं जिनसे वर्ल्ड वाइड वेब बनती है। यह दस्तावेज़ HTML hypertext markup language भाषा में लिखे जाते हैं और आपके ब्राउज़र के द्वारा अनुवादित किए जाते हैं। वेब पेज या तो स्थैतिक अथवा गतिक हो सकते हैं। स्थैतिक पृष्ठ प्रत्येक बार खोले जाने पर एक ही विषय वस्तु दर्शाते हैं।
गतिक पृष्ठ प्रत्येक बार खोले जाने पर अलग अलग विषय वस्तु दर्शाते हैं। ये पृष्ठ आदर्श रूप से भाषा जैसे PHP, Perl, ASP या JSP में लिखे जाते हैं। वेबसाइट पृष्ठों का संकलन है। एक वेब पेज एक पृथक HTML दस्तावेज़ है। वेबसाइट एक दूसरे से संबंधित पृष्ठों का संकलन है। सामान्यतः यह या तो एक ही विषय पर या आपस में बहुत ही मिलते जुलते विषयों पर होते हैं। वेबसाइट खोलने पर जो पहला पन्ना दिखाई पड़ता है, उसे होम पेज कहते हैं। वेब पता पते की ऐसी पंक्ति है जिसमें एड्रेस प्रोटोकॉल, डोमेन नेम तथा फ़ाइल पाथ होता है। सामान्यतः इंटरनेट पर इसका प्रयोग वेब पृष्ठ, चित्र या अन्य दस्तावेजों के पते का विशेष उल्लेख करने के लिए किया जाता है। वेब ब्राउज़र उपयोगी अनुप्रयोग हैं जो वर्ल्ड वाइड वेब सूचनाओं को ढूँढने के लिए बनाए गए हैं। डाउनलोड, बुकमार्क और पासवर्ड प्रबंधन वेब ब्राउज़र के सामान्य लक्षण हैं। इसमें क्रियाएँ जैसे spelling check, search engine toolbar, tabbed browsing, advertisement, filtering और HTML access button, popup और ब्लॉकिंग होती है। अब हम विभिन्न प्रकार के वेब ब्राउज़र के बारे में सीखते हैं। विभिन्न प्रकार के वेब ब्राउज़र हैं Internet Explorer, Firefox, Chrome, Opera, Safari. Internet Explorer Microsoft द्वारा तैयार किया गया और माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ के ऑपरेटिंग सिस्टम के सहायक पैकेज के रूप में उन्नीस में लाया गया। यह विश्व भर में सर्वाधिक प्रयोग होने वाला ब्राउज़र है। यह ब्राउज़र ऑनलाइन संचालन अच्छा होने के साथ साथ त्वरित खोज की शंकाओं और गतिमान संरक्षा तकनीक के लिए भी अच्छा है। फायरफॉक्स मोजिला से प्राप्त किया गया ब्राउज़र है और वह इंटरनेट पर दूसरा सबसे प्रसिद्ध ब्राउज़र है।
क्या आप अपने कंप्यूटर पर फायरफॉक्स का प्रयोग नहीं करती हैं दीदी?
हाँ, ये वही है जो मैं अपने कंप्यूटर में प्रयोग कर रही हूँ। गूगल क्रोम गूगल द्वारा विकसित एक वेब ब्राउज़र है। यह अति सूक्ष्म आकृति को परिष्कृत तकनीक के साथ मिलाता है, जिससे वेब तेज, सुरक्षित व आसान हो जाता है। ओपेरा सॉफ्टवेयर ने 1996 में ओपेरा ब्राउज़र का विकास किया। ओपेरा अन्य ब्राउजरों से छोटा है और ज़्यादातर अन्य ब्राउजरों से बहुत तेज काम करने वाला है। यह तेज है और यह कीबोर्ड, कई विंडो जूम फ़ंक्शंस व अन्य के साथ आसानी से चलता है। यह जावा व जावा रहित दो रूपों में मिलता है। इंटरनेट पर आने वाले नए लोगों के लिए आदर्श ब्राउज़र है।
सफारी ब्राउज़र एप्पल आईएनसी द्वारा विकसित किया गया है और मैक ओएस एक्स में शामिल है। यह सबसे पहले जनवरी 2003 में पब्लिक बीटा के नाम से जारी किया गया था। यह वेब ब्राउज़र सभी नवीनतम तकनीकों जैसे X H T M L, C S S two आदि का समर्थन करता है।
दीदी, अब मुझे दिखाइए कि वेब ब्राउज़र कैसे खोलें।
ठीक है रोहन, वेब ब्राउज़र खोलने के लिए निम्न पदों का अनुसरण करो। स्टार्ट बटन पर क्लिक करो, ऑल प्रोग्राम पर जाओ और किसी एक ब्राउज़र पर क्लिक करो। ब्राउजिंग विंडो दिखेगी। सामान्यतः वेब ब्राउज़र निम्न में विभाजित होते हैं। टाइटल बार वेब पेज व वेब ब्राउज़र का नाम दिखाता है। इसमें तीन विंडो बटन होती हैं, मिनिमाइज, रिस्टोर बटन या मैक्सिमाइज और बंद। एड्रेस बार में उस वेबसाइट का नाम अथवा यूआरएल जिसे आप खोजना चाहते हैं लिखें। इसमें गो या रिफ्रेश और स्टॉप बटन होता है। गो बटन वेब पेज या वेबसाइट को लोड करने में आपकी सहायता करता है। रिफ्रेश बटन आपको वेब पेज को पुनः लोड करने में मदद करता है और स्टॉप बटन एक्सप्लोरर द्वारा चलाए जा रहे किसी भी अनुप्रयोग को रोकने में मदद करता है। एड्रेस बार के बाईं ओर बैक व फॉरवर्ड बटन होते हैं। ये बटन आपको हाल ही में चलाई गई पीछे की और आगे की वेबसाइट पर जाने में मदद करते हैं। मेन्यू बार पर कई विकल्प होते हैं जैसे file, edit, view, favourite, tools और हेल्प। वेब पेज क्षेत्र वह क्षेत्र है जहां पर वेबसाइट या वेब पेज दिखते हैं। Status bar website web page की प्रगति या स्थिति के बारे में वेटिंग, लोडिंग या डन दिखाकर बताता है। सर्च इंजन वह वेबसाइटें हैं जिनका उद्देश्य उस वेबसाइट को ढूंढना है जिसे सूचना पाने के लिए ढूंढ रहा है, किंतु उसके पास उस वेबसाइट का विशिष्ट पता उपलब्ध नहीं है। कुछ प्रसिद्ध सर्च इंजन जैसे गूगल, याहू, एमएसएन हैं। गूगल सबसे प्रसिद्ध सर्च इंजन है। एसईज वेब सर्फ करने के लिए जिन इलेक्ट्रॉनिक यंत्रों का प्रयोग करते हैं उन्हें रोबोट या स्पाइडर कहते हैं। वह WWW के साथ मांगी गई सूचना को ढूंढने के लिए इंटरनेट में चारों तरफ घूमते हैं। मल्टी या मेटा एसई का अर्थ है कि आपके कीवर्ड को खोजने में एक से अधिक एसईज लगे हैं। गूगल और बिंग इसके उदाहरण हैं।
निर्देशिका वेबसाइट की डायरेक्टरी का उपयोग करती है, जो कि हाथों से जांची व उनमें उपलब्ध सूचना के अनुसार वर्गीकृत की जाती है। याहू डायरेक्टरी एसई का उदाहरण है। सर्च इंजन इंटरनेट पर सूचना ढूँढने के औज़ार हैं। सर्च इंजन वेब पृष्ठों की तरह के हैं और उनको भी वेब ब्राउज़र का प्रयोग कर खोलना पड़ता है। साधारणतः सर्च इंजन एक शब्द या शब्दों के समूह या विषय पर आधारित होते हैं। इन शब्दों या मुहावरों को कीवर्ड्स कहते हैं। खोज का परिणाम वेब पृष्ठों का हो सकता है। चित्रों, सूचनाओं या अन्य प्रकार की फाइलों का हो सकता है। इन सर्च इंजनों का व्यापक रूप से प्रयोग होता है।
दीदी, हम इंटरनेट पर किसी चीज़ को खोजने के लिए सर्च इंजन का प्रयोग किस प्रकार करते हैं?
गूगल, जो कि सर्वाधिक प्रयोग किए जाने वाला सर्च इंजन है, का प्रयोग करते हुए किसी चीज़ को खोजने के लिए निम्न पदों का अनुसरण करें। पहला, वेब ब्राउज़र को चालू करें। तब एड्रेस बार या लोकेशन बार पर यह टाइप करें। H T T P S colon slash slash W W W dot Google dot C O dot in slash. मानिए यदि आप ग्रामीण भारत में स्कूलों की सूचना चाहते हैं तो नीचे दर्शाए गए कीवर्ड टाइप करें। स्कूल्स इन रूरल इंडिया। अब खोज शुरू करने के लिए सर्च बटन पर क्लिक करें अथवा एंटर बटन दबाएँ। दिखाए गए लिंकों की सूची देखें, जिनके साथ प्रत्येक वेबसाइट का संक्षिप्त विवरण भी दिखेगा। सुसंगत लिंक पर क्लिक करें। यदि आप किसी और विषय पर सूचना खोजना चाहते हैं तो सर्च इंजन के होम पेज पर जाने के लिए बैक बटन पर क्लिक करें। अब जो सूचना आप खोजना चाहते हैं, उसके कीवर्ड टाइप करें। फिर सर्च बटन पर क्लिक करें। विभिन्न वेबसाइटों के लिंक दिखेंगे। सुसंगत लिंक का चयन करें और वांछित सूचना पढ़ें। यदि आपको कोई लिंक रोचक लगे और आप उस पर दोबारा जाना चाहते हो तो उस पेज को आप बुकमार्क बना सकते हैं। फिर ब्राउजिंग विंडो से बाहर जाने के लिए आप सबसे ऊपर दाएँ कोने पर क्लोज बटन दबाएँ। अब रोहन, मैं चाहती हूँ कि सर्च इंजन का प्रयोग करने का प्रयास स्वयं करो।
बिल्कुल, केवल यह बताइए कि क्या खोजना है।
ठीक है, गूगल का प्रयोग कर ग्रामीण भारत में कंप्यूटर शिक्षा खोजो।
अब तुम इंटरनेट के विषय में बहुत कुछ जानते हो। चलो, अब हम मज़ेदार गतिविधि में भाग लेते हैं। प्रत्येक प्रश्न के लिए सही विकल्प चुनें। सही है अच्छा प्रयास। सही नहीं है, कृपया पुनः प्रयास करें। सही है अच्छा प्रयास। सही है अच्छा प्रयास। सही है अच्छा प्रयास।